और NawabMalik के जो अंडरवर्ल्ड से कनेक्शंस हैं या जो भी कनेक्शन है वो खुल करके सामने आएंगे और आने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत हो गया इनका, कहते हैं ना कि पानी सर के ऊपर से निकल गया है, तो अब इस पानी को रोकना, इस पानी पर बांध बनाना बहुत ज़रूरी है। देखिए, जहाँ तक मिस्टर NawabMalik का सवाल है, एक बात तो साफ है कि उनको उन लोगों की चिंता शुरू से रही है जो देश और जनता के खिलाफ खड़े हो जाते हैं। अब NawabMalik अगर नशेड़ी चरसी और गंजेड़ी गैंग को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो करेंगे ना। उनका खुद का दामाद, उनकी बेटी का पति आठ महीने तक एनडीपीएस एक्ट के तहत जेल की हवा खा करके निकला है और उसके बाद जब बाहर निकला तो चार्जशीट उसके ऊपर हो रखी है। उन्होंने अपने दामाद को बचाने के लिए जो दो सौ किलो गांजा पकड़ा गया था, जिस केस में वो अंदर गया था, उसको तंबाकू बना दिया है। अब भुने पड़े हैं NawabMalik कि मैं NawabMalik हूँ, मैं इतना बड़ा नवाब हूँ, मेरे दामाद को समीर वानखेड़े, एक पिडली सा एक ऐसा ऑफिसर, उसने पकड़ कैसे लिया? क्योंकि क्या है, इस देश के कानून की और इस देश में जो अफसर हैं, जो लोग भी वर्दी पहनते हैं, इन लोगों को उनकी कोई इज्जत नहीं है, चाहे वो फौजी हो, चाहे वो I S I P S officers हो, चाहे फिर वो पुलिस वाले हों। इनको ये लगता है कि सारे पुलिस वाले जो जितने भी तमाम ये लोग हैं या जितनी भी एजेंसीज वाले अधिकारीज हैं, उनको तो ये सोचते हैं हमारी जेब में है, तो इनको ये लगता है कि हमारे खिलाफ हमारी गलतियों को कैसे पकड़ लेंगे, हम तो गोरख धंधे चलाते रहेंगे। तो NawabMalik की परेशानी यहाँ पर है, इतने उबले पड़े हुए हैं, इतने परेशान हो रखे हैं उसके बाद से कि समीर वानखेड़े को लगातार टारगेट कर रहे हैं। आपने देखा ना कितनी ओछी ओछी बातें करी है, परिवार वरिवार को छोड़ दिया तो अब उनके कपड़ों पर उतर आए हैं। मतलब पचास हजार की घड़ी, दो लाख की शर्ट, पांच लाख का जूता। अरे भैया, राहुल गांधी समझे हो क्या, या NawabMalik का दामाद समझ लियो? अरे वो समीर वानखेड़े है, वो जोनल डायरेक्टर है NCB के, वो NawabMalik के बेटे या दामाद नहीं है, वो राहुल गांधी नहीं है, राहुल बाबा जो पाँच लाख की घड़ी और दो लाख की शर्ट और दो लाख का जूता पहनेंगे। नहीं भाई, वो एक सामान्य व्यक्ति हैं, उनके ऊपर इस तरीके के एलिगेशन लगानी बंद कीजिए और अगर आप नहीं करोगे तो जनता आपको जवाब देगी, वो भी बहुत अच्छी तरीके से।
मैम, जिस तरीके से आर्यन खान बेल मिला है उनको, तो बहुत सारे ऐसे मीडिया के पर्सनस हैं और कुछ Bollywood स्टार है, उनको पाक साफ रिप्रेजेंट करने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि सिर्फ अभी बेल मिला है उनको, अभी केस से बरी नहीं हुआ है वो। तो आपको लगता है कि इस केस में अभी पिक्चर बाकी है, अभी कुछ नए ट्विस्ट आने को देखने को मिलेगा हमें?
बिल्कुल सही बात है, ये तो ट्रेलर है, पिक्चर अभी वाकई पूरी तरीके से बाहर आने की के लिए बाकी है। और देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि लोगों को ये लग रहा है कि बेल मिल गई, बहुत बड़ी चीज़ हो गई। बेल इस देश में मिलना नॉर्म है, जेल नहीं है। लेकिन इतने दिनों के बाद उनको बेल मिली और वो भी इतनी बड़ी, मतलब सबसे काबिल वकील जो इस देश के अंदर है, उनकी फौज खड़ी कर दी। कौन से वकील वहाँ नहीं थे आप मुझे बताइए? माने शिंदे से लेके, देसाई से लेकर के, रोहतगी से लेकर के, उसके बाद करांजवाला एंड फर्म को लेकर के, सारे एक से बड़े एक करोड़ों रुपए लेने वाले वकील खड़े थे। उसके बाद आर्यन खान को बेल मिल गई तो क्या कद्दू पे तीर मार दिया? अच्छी बात है बेल मिल गई, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उन पर जो केसेस लगे हैं, उन पर जो धाराएं एनडीपीएस की लगी हैं उससे वो बरी हो गए। नहीं, वो केस चार में चार्ज शीटेड हैं और उनके ऊपर ये केस लगातार चलता रहेगा। इनफैक्ट मन्नत अब उनके लिए जेल हो गया है। एक जेल से निकल करके वो दूसरे जेल में चले गए हैं क्योंकि बहुत सारी रिस्ट्रिक्शन जो बेल ऑर्डर है उसके माध्यम से आर्यन खान पर लगा दी गई है। उन, उन्होंने अभी तक कर भी दिया होगा, अपना पासपोर्ट जमा कर दिया है, वो देश को छोड़ करके नहीं जा सकते हैं, वो ऐसी किसी भी एक्टिविटी में पार्टिसिपेट अब नहीं कर सकती जिसके कारण वो पकड़े गए, यानी कि नशेड़ी गैंग वाली झूम बराबर झूम शराबी वाली जो पार्टी वो कर रहे थे आर्यन अरबाज मर्चेंट के साथ, वो सब वो नहीं कर सकते हैं। वो किसी भी विटनेस को, किसी भी व्यक्ति को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश नहीं कर सकते हैं, चाहे वो पेडलर हो। अगर ऐसा कुछ होगा तो उनके लिए बहुत मुश्किल होगा। तो ये कोई ऐसा नहीं है कि उनको बेल ऐसे ही प्लेटर में मिल गई है, बेल मिल गई ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि लोग उसको सेलिब्रेट करना शुरू कर दें। और वाकई मैंने कुछ देखे थे ऐसे विजुअल्स निकल करके आए थे जिसमें उनके घर के बाहर खड़े होकर के नगाड़े बजाए जा रहे थे, लोग डांस कर रहे थे। मतलब ऐसा लग रहा था कि ऐसा मतलब कोई नशेड़ी निकल करके, कोई एनडीपीएस एक्ट का, का के, के तहत सजा भुगत के निकलने वाला व्यक्ति नहीं, बल्कि कोई तमगा जीत करके इस देश के लिए आया है, या कोई एक ऐसा आर्मी का बहुत बड़ा अफसर या फौजी सौ सौ आतंकवादियों को मार करके आया है और उसके बाद उसका स्वागत हो रहा है। इस तरीके का आप स्वागत कर रहे हो तो सोचने की बात यह है कि लोगों की सोच कहाँ पर जा रही है। और ये सारी जो तमाम चीज़ें होती हैं मुझे तो लगता है पूरी तरीके से पेड होती है, क्योंकि आम जनता के साथ हम लोग डील करते हैं, आम जनता से हम लोग बात करते हैं और सारे लोग इस बात से दुखी हैं कि क्यों ऐसा हो जाता है कि वो बच्चे जिनको सब कुछ मिलता है वो इस देश के लिए कुछ करने के बजाय ऐसी गंदी आदतों में पड़ जाते हैं और उसके बाद जब वो गिरफ्तार होते हैं तो लोग, कुछ मीडिया वाले लोग, कुछ पेड लोग, कुछ नेता लोग इतनी हाई तोबा मचा देते हैं, इतनी हाई तोबा मचा देते हैं कि ऐसा लगता है कि बाप रे, एक समीर वानखेड़े ने गलती कर दी एक ऐसे युवा को पकड़ के जो भटक गया था और जो नारकोटिक्स का सेवन कर रहा था।
मैम, जिस तरीके से पहले समीर वानखेड़े की बहन पे एलिगेशंस लगाए NawabMalik ने, अभी देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्र के पूर्व सीएम, उनकी वाइफ अमृता फडणवीस पे कुछ ऐसे एलिगेशंस लगा रहे हैं। तो देवेंद्र फडणवीस कह रहे हैं कि दिवाली के बाद कुछ ऐसे बम फोड़ेंगे वो जो NawabMalik को अपना मुंह छुपाना मुश्किल हो जाएगा। उसको कैसे देखते हैं?
देखिए, ऐसा है कि ये जो दिवाली है ना इस बारी की, वो दिवाली आपके लिए, हमारे लिए, आम जनता के लिए बहुत अच्छी है। लेकिन महाविनाश वसूली अघाड़ी सरकार, यानी कि तीन तिकड़ी और झोल झपाटे की सरकार और उनके जो आसपास के चांड बांड हैं, उनके लिए ये दिवाली बिल्कुल काली हो गई है। उनके यहाँ दिए प्रकाशमान नहीं होंगे, वहाँ पर दिए पूरी तरीके से बुझे होंगे, क्योंकि जिस प्रकार से खिसियाई बिन्नी बिल्ली खंबा नोचे की तरीके से व्यवहार कर रहे हैं NawabMalik और उनके बाकी के जो लोग हैं, उससे तो यही बात साफ है कि ये लोग कितने ज़्यादा हाशिए में हैं। बिल्कुल आपने सही बोला कि आप उन सबको छोड़ करके देवेंद्र फडणवीस जी के पीछे पड़ गए और उनकी पत्नी के ऊपर लांछन लगाना शुरू कर दिया। तो NawabMalik से आप यही एक्सपेक्ट कर सकते हो। समीर वानखेड़े का मामला हो, अर्नब गोस्वामी का मामला हो, ये लोग क्या करते हैं कि उस मेन व्यक्ति को छोड़ करके बाकी लोगों के पीछे भी पड़ जाते हैं, खासतौर पे परिवार के पीछे पड़ जाते हैं। लेकिन अमृता फडणवीस ने अपना पक्ष बहुत मजबूती के साथ रखा है और उन्होंने बोला कि वो जो व्यक्ति है उसको मैं जानती, जानते तक नहीं है। तो इस प्रकार से उनकी आदत है, वो करेंगे। लेकिन अब देवेंद्र फडणवीस जो है दिवाली के बाद दूसरी दिवाली मनवाने वाले हैं भारतवर्ष को, क्योंकि उन्होंने ये बात साफ कर दी है कि मैं कांच के घर में नहीं रहता भैया, मेरे ऊपर पत्थर मत मारो, और मैं दिवाली के बाद ऐसा बॉम्ब फोड़ूंगा जिस बॉम्ब का धमाका देश के अंदर ही नहीं, देश की सीमाओं के बाहर बैठे हुए लोग भी सुनेंगे और NawabMalik के जो अंडरवर्ल्ड से कनेक्शंस हैं या जो भी कनेक्शन है वो खुल करके सामने आएंगे और आने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत हो गया इनका, कहते हैं ना कि पानी सर के ऊपर से निकल गया है, तो अब इस पानी को रोकना, इस पानी पर बांध बनाना बहुत ज़रूरी है। 4.7 करोड़ का पैसे की ट्रेल तो ईडी के पास ऑलरेडी है, उसमें से 4.18 करोड़ चार शेल कंपनी को भिजवाई गई और उन चार शेल कंपनीज ने उसके बाद एक साई शिक्षण संस्थान ट्रस्ट है उसमें वो पैसा डोनेट कर दिया। अब हिंदुस्तान सोचिए, 4 करोड़ 18 लाख रुपए एक शिक्षण संस्थान को दे दिया गया, किसको, किसकी होगी वो आप सोच सकते हैं। उसके जो हेड हैं, उसके वो सरगना जो हैं वसूली गैंग वाले ही हैं, यानी कि वो शिक्षण संस्थान वाली ट्रस्ट अनिल देशमुख की है। तो गोरख धंधा आप देखिए, यहाँ से पहले वसूली करवाई, उसके बाद शेल कंपनियों को वो पैसा बांटा जो इनकी खुलवाई हुई है, उसके बाद उन शेल कंपनीज के द्वारा अपने शिक्षण संस्थान को चार, चा, चार करोड़ अठारह लाख रुपए डोनेट कराया। यानी कि पूरा मनी लॉन्ड्रिंग, पहले वसूली कराओ, एक्सटॉर्शन कराओ, उसके बाद मनी लॉन्डर कराओ। तो इनके ऊपर बहुत सारे केस हैं, बड़ी सारी रिट्स हैं जो अभी बची हुई हैं, जो पेंडिंग है, जिनके बारे में पूछताछ होनी है। तो केस बहुत लंबा चौड़ा चलने वाला है। मुझे पूरा यकीन ही नहीं, विश्वास है कि इनके खेमे में कल से डर का माहौल है।